क्यों aruna Irani को 32 साल तक अपनी शादी छुपानी पड़ी? क्या था उनका Mehmood के साथ रिश्ता? क्यों कभी माँ न बन सकी? क्या है aruna Irani की दर्द भरी कहानी? आइए मैं आपको बताती हूँ। अरुणा के पिता एक ड्रामा कंपनी चलाते थे और उनकी माँ एक अभिनेत्री थी। अरुणा के सात भाई बहन थे, जिनमें वो सबसे बड़ी थी। घर में पैसों की तंगी थी। इसी वजह से अरुणा सिर्फ छठी क्लास तक ही स्कूल जा पाई। उनकी ज़िंदगी में एक दिलचस्प मोड़ आया जब वो नौ साल की थीं। एक फ़िल्म के ऑडिशन के लिए उनकी बिल्डिंग के सारे बच्चों को बुलाया गया था। ये फ़िल्म थी सुपरस्टार दिलीप कुमार की गंगा जमुना। छोटी सी अरुणा को तो ये पता था कि वहाँ कोक और वेफर मिलने वाले हैं। बड़े चाव से वो कोक और वेफर खाने वहाँ पहुँच गई। उनको इससे कोई मतलब नहीं था कि वहाँ ऑडिशन चल रहा है। उनके अलावा वहाँ करीब 500 बच्चे और आए थे। अरुणा का पूरा ध्यान चिप्स पर था। किस्मत से दिलीप कुमार की नज़र उन पर पड़ गई। उन्होंने अरुणा को अपने पास बुलाया और पूछा, काम करोगी? छोटी सी अरुणा ने भोलेपन में हाँ कह दिया। इस तरह शुरू हुआ उनका फिल्मी सफ़र। इसके बाद उन्होंने कई फिल्मों में बतौर चाइल्ड आर्टिस्ट काम किया। जब वो थोड़ी बड़ी हुई, उनकी लाइफ में एक ऐसा वक्त आया जब ना तो वो बच्ची थी ना एडल्ट। ऐसे में उन्हें फिल्मी रोल्स आने बंद हो गए। तब उनके पिता ने उन्हें अपनी ड्रामा कंपनी में काम देना शुरू कर दिया। ऐसी ही एक परफॉर्मेंस के दौरान ऑडियंस में बैठे थे डायरेक्टर बाबू भाई मिस्त्री। वो अरुणा की परफॉर्मेंस से इतना इम्प्रेस हुए कि इसके बाद उनकी हर फिल्म में अरुणा को रोल मिला। यहाँ से दोबारा शुरू हुआ उनका Bollywood करियर। शुरुआत में तो उन्होंने छोटे मोटे रोल्स किए, फिर एक दिन उन्हें बुलाया गया एक कॉमेडी रोल के ऑडिशन के लिए। इसमें उनके ऑपोजिट थे Mehmood. Mehmood उस वक्त ऑलरेडी एक बड़े स्टार बन चुके थे, लेकिन फीमेल कॉमेडियन की कैटेगरी इस वक्त खाली थी। मुमताज़, जो पहले कॉमेडी रोल्स करती थी, वो अब एक बड़ी स्टार बन गई थी और उन्होंने ऐसे रोल करने छोड़ दिए थे। और शोभा खोटे की शादी हो चुकी थी। Mehmood के स्टार स्टेटस की वजह से अरुणा ऑडिशन के दौरान बहुत घबराई हुई थी, लेकिन सब ने मिलकर उनका बहुत हौसला अफजाई किया और किसी तरह उन्होंने ऑडिशन दिया। वो रोल के लिए सिलेक्ट हो गई। इसके बाद उन्होंने Mehmood के साथ कई रोल्स किए। वो कहती हैं कि Mehmood की वो फ़ैन थी और Mehmood से उन्हें एक्टिंग के बारे में बहुत कुछ सीखने को मिला।
लेकिन इस दौरान उनके और Mehmood के अफेयर की खबरें आने लगीं। यहाँ तक कि कारवां और बॉम्बे टू गोवा फिल्मों के बाद Mehmood और अरुणा की शादी तक की खबरें आने लगी थीं। अरुणा को उस वक्त ये ख्याल नहीं आया कि वो मीडिया के पास जाके इन अफवाहों के झूठे होने का खुलासा कर दें। वो इंतज़ार कर रही थी कि मीडिया उनके पास आएगी ये सवाल लेकर, पर ऐसा हुआ नहीं। इन अफवाहों का अरुणा के करियर पर बहुत बुरा असर पड़ा। तीन साल तक उन्हें कोई फिल्म का ऑफर नहीं आया। कई साल बाद एक इंटरव्यू में उन्होंने बताया कि हाँ, मैं Mehmood साहब के साथ फ्रेंडली थी। दरअसल मैं ओवर फ्रेंडली थी। आप इसे इन्फैचुएशन, दोस्ती कुछ भी नाम दे सकते हैं, लेकिन हमारी कभी शादी नहीं हुई, न ही वो प्यार था। अगर वो प्यार होता तो हमारा रिश्ता बरकरार रहता। खैर, मैं अपने बीते कल को अलविदा कह चुकी हूँ। तो कुछ इस तरह उन्होंने घुमावदार शब्दों में अपनी बात कही। दोस्तों, अब बात करते हैं अरुणा के सीक्रेट मैरिज की। अरुणा अपने काम में इतनी बिजी थी कि 40 साल की उम्र तक उन्होंने अपनी शादी के बारे में सोचा ही नहीं। फिर उनकी मुलाकात हुई कुक्कू कोहली से, जो उनकी एक फिल्म के डायरेक्टर थे। वो बताती हैं कि उनके प्यार की शुरुआत हुई झगड़ों से। दरअसल बात ये थी कि उस फिल्म में धर्मेंद्र भी काम कर रहे थे और धर्मेंद्र सेट पर लेट आते थे। इसकी वजह से अरुणा को कई घंटे इंतज़ार करना पड़ता था। अरुणा नाराज़ हो जाती तो कुकू कोहली उन्हें मनाते थे। इसी तरह दोनों में प्यार हो गया। दोनों ने 1990 में शादी कर ली। पर इस लव स्टोरी में एक प्रॉब्लम थी। प्रॉब्लम ये थी कि कुकू कोहली पहले से शादीशुदा थे और दो बच्चों के पिता भी। ये बात aruna ईरानी को पता नहीं थी जब उन्हें कुकू से प्यार हुआ। कुकू कोहली ने पहली पत्नी को बिना डिवोर्स दिए दूसरी शादी कर ली थी। इसी वजह से पहली पत्नी और उनके बच्चों का लिहाज रखते हुए अरुणा ने अपनी शादी की बात बत्तीस साल तक छुपाई। साल 2021 में जब कुकू की पहली पत्नी चल बसी, तब अरुणा ने अपनी शादी से पर्दा उठाया। दोस्तों, अरुणा जी माँ भी कभी न बन सकी। हालांकि ये उनका अपना निर्णय था। इसकी वो दो वजह बताती हैं। पहली तो ये कि उनकी शादी के वक्त उनकी उम्र 40 से ज़्यादा थी और दूसरा ये कि 32 साल पहले जब वो ये निर्णय नहीं ले पा रही थी, तब उनके भाई ने उनसे कहा कि अगर तुम अपने बच्चों से कंपेनियनशिप चाहती हो तो ये कभी नहीं हो सकेगा, क्योंकि माँ बाप और बच्चों के बीच बहुत बड़ा जनरेशन गैप होता है। उन्हें अपने भाई की बात सही लगी। हालांकि उन्होंने अपने मुंह से तो ये बात कभी नहीं कही, पर हो सकता है कि उनकी शादी का सीक्रेट होना भी एक कारण रहा होगा।
तो दोस्तों, ये थी कहानी अरुणा की पर्सनल लाइफ की। उनके सभी अनुभवों से सामने आता है उनका ममता भरा कोमल दिल और दूसरों के लिए हमदर्दी। उन्होंने हमेशा दूसरों की ज़रूरतों को अपने से पहले रखा। बचपन में परिवार का पेट पालने के लिए स्कूल छोड़कर फ़िल्मों में काम किया। चालीस साल तक शादी नहीं की और जब की तो पति की पहली पत्नी का ख्याल रख के अपनी शादी को गोपनीय बनाए रखा तीन दशक तक। अपनी फेवरेट सेलिब्रिटीज़ की ऐसी ही और कहानियाँ सुनने के लिए सब्सक्राइब करें मेरा चैनल और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार।